Hello students, KVPY 2021 finally complete हो चुका है। मुझे उम्मीद है कि ये चैनल आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा आपकी प्रिपरेशन के दौरान। अभी तक मैंने बहुत सारे स्टूडेंट से फीडबैक लिया है, तो ज़्यादातर लोगों के मुताबिक इस साल का पेपर थोड़ा टफ था लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। ये चीज़ ऑफिशियल जब पेपर आएगा उसके बाद ही कंफर्म की जा सकती है। अराउंड वन वीक के टाइम के अंदर ही आपको ऑफिशियल पेपर और उसके आंसर कीज भी मिल जाएंगे। अगर आपको आंसर्स याद है तो आप उसे आसानी से चेक कर पाएंगे उस टाइम पर। जैसा मैंने अभी एक्सपेक्टेड स्कोर पूछा है लोगों से, तो ज़्यादातर लोगों को 40 टू 60 के बीच में आ रहा है। कुछ स्टूडेंट्स ने एक्सेप्शनली अच्छा किया है और उन्हें 70-75 प्लस भी आ रहा है। अगर आपका स्कोर भी उस रेंज में लाइक करता है तो आप इस बार एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप टॉप 100 में हो जाएंगे। अगर आपका स्कोर 50 के ऊपर है तो इस साल उसे एक सेफ स्कोर माना जा सकता है KVPY SA और SX दोनों के लिए। यहां पर बात आती है कि आपको आगे क्या करना है, आपको अगले KVPY SX आपको देना है या फिर JEE आपको देना है, तो उसके लिए कैसी प्रिपरेशन करनी चाहिए। इस साल के KVPY SX को अगर हम लोग देखें तो ये थोड़ा सा टफ रहा है पिछले साल के कंपैरिजन में, और इसीलिए अगर आपने SA दिया है अभी अभी तो आप SX की प्रिपरेशन कुछ दिनों में ही शुरू कर दें। अगर आपका स्कोर 55 के ऊपर रहा है तो आप एक दो दिन रिलैक्स कर सकते हैं। आपने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की थी अपनी एग्जाम के लिए और आप ये डिजर्व करते हैं। लेकिन KVPY SX इस साल हार्ड हो सकता है और क्योंकि ये एग्जाम नवंबर में ही होने वाला है तो आपको इसकी प्रिपरेशन जल्दी से जल्दी शुरू कर लेनी चाहिए। इस साल हो सकता है कि एक इंटरव्यू राउंड भी हो जाए, उसके बारे में जब इंफॉर्मेशन आएगी तो मैं आपको बता दूंगा। अब क्योंकि मैंने भी KVPY SX दे दिया है तो इस साल अराउंड सितंबर मैं KVPY SX की एक रिवीजन कोर्स भी लॉन्च करूंगा, जस्ट लाइक जैसे KVPY SA की की थी। आप उसे भी देख सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को एक फाइनल टच देते वक्त। अभी के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि मैं KVPY SX in one year वाली जो वीडियो बनाई थी उसे जाकर देख लें। कॉम्पिटेटिव प्रिपरेशन में सिक्स मंथ्स, नाइन मंथ्स और वन ईयर ऑलमोस्ट एक इक्वल टाइम ही होता है, और वहां पर मैंने जो टिप्स बताई हैं वो आपको ज़रूर हेल्प करेंगी अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से करने में। Best of luck, thank you.